नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राकेश और आप सभी का Rukna nahin study चैनल पर स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कक्षा बारह की भूगोल का प्रश्न। प्रश्न है कि खनिज संसाधनों के संरक्षण के उपाय लिखिए। जैसे कि प्रश्न है, खनिज संसाधनों के संरक्षण के उपाय लिखिए। उत्तर है, खनिज संसाधनों के संरक्षण के उपाय निम्नलिखित हैं। प्रश्न है कि खनिज संसाधनों के संरक्षण के उपाय लिखिए। उत्तर में लिखेंगे कि खनिज संसाधनों के संरक्षण के उपाय निम्नलिखित हैं। खनिज संसाधनों के संरक्षण के लिए पहला उपाय है सुरक्षित खनिज भंडार गृहों का निर्माण करना चाहिए। खनिज संसाधनों के संरक्षण के लिए उपाय है कि सुरक्षित खनिज भंडार गृहों का निर्माण करना चाहिए। खनिज संसाधनों के संरक्षण के लिए दूसरा उपाय है कि खनिजों का बहुउद्देशीय प्रयोग किया जाना चाहिए। जो खनिज हैं उनका बहुत से उद्देश्यों से प्रयोग किया जाना चाहिए। तो खनिज संसाधनों के संरक्षण के लिए दूसरा उपाय है कि खनिजों का बहुउद्देशीय प्रयोग किया जाना चाहिए। खनिज संसाधनों के संरक्षण के लिए तीसरा उपाय है कि नए स्थानापन्न खनिजों का पता लगाया जाना चाहिए। खनिज संसाधनों के संरक्षण के लिए तीसरा उपाय है कि नए स्थानापन्न खनिजों का पता लगाया जाना चाहिए। खनिज संसाधनों के संरक्षण के लिए चौथा उपाय है कि कोयला और पेट्रोलियम की अपेक्षा जल विद्युत का अधिकतम विकास करना चाहिए। खनिज संसाधनों के संरक्षण के लिए चौथा उपाय है कि कोयला और पेट्रोलियम की अपेक्षा जल विद्युत का अधिकतम विकास करना चाहिए।
खनिज संसाधनों के संरक्षण के लिए पांचवा उपाय है कि लोहा, तांबा और एल्यूमीनियम चक्रीय संसाधन हैं, जिनका उपयोग गलाकर बार बार करना चाहिए। लोहा, तांबा और एल्यूमीनियम चक्रीय संसाधन हैं और इनका उपयोग गलाकर बार बार करना चाहिए। तो खनिज संसाधनों के संरक्षण के लिए पांचवा उपाय है कि लोहा, तांबा और एल्यूमीनियम चक्रीय संसाधन हैं, जिनका उपयोग गला गला कर बार बार करना चाहिए। तो हे गाइज, यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।